हेलो दोस्तों, मैं साहिल welcome है आपका अपना भी टाइम आएगा यूट्यूब चैनल पे।
और मैं किरण। Welcome है आपका Apna Bhi Time Aayega YouTube channel पे।
तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। नरेंद्र मोदी जी ने China को FDI को लेकर बड़ा ही झटका दे दिया, जिसे लेकर China अभी तक उभर नहीं पाया, जबकि उसे उभरने से पहले ही India से China को और एक बड़ा झटका दे दिया, ऐसा सुनने में आया है। पूरे World की 1000 से भी ज़्यादा कंपनियां अपना Manufacturing Hub India में शिफ्ट करना चाहती है। ये जो कि कंपनियां हैं उनकी भारत के साथ बातचीत चल रही है कि कैसे उन कंपनियों को भारत में शिफ्ट किया जाएगा। तो आगे किरण कंटिन्यू करेगा।
थैंक यू साहिल। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम देखते हैं कि कैसे इन कंपनियों को भारत में लाया जाएगा और इसका China एंड India पर क्या इफेक्ट होने वाला है। एक Corona Virus पूरी दुनिया में फैलने के बाद अब China अपनी इकोनॉमी को मजबूत कर रहा था, तभी India ने China को और एक बड़ा झटका दे दिया। अब जो कोरोना अफेक्टेड देश है उनकी कंपनियां घाटे में चल रही थी, इसका फ़ायदा उठाकर चाइनीज़ कंपनी ने इन कंपनियों को खरीदने का प्रयास किया। China ने HDFC बैंक के करीब 1% शेयर खरीदे हैं। ये बात जब मोदी जी के समझ में आई, तब India ने एक नॉर्म पास किया है कि जिस देश की सीमा भारत देश के साथ है उनको भारत के किसी भी कंपनी का शेयर लेना हो तो उनको गवर्नमेंट की परमिशन लेनी पड़ेगी। तो आगे की इंफॉर्मेशन साहिल जी शेयर करेंगे।
बिल्कुल सही कहा किरण तुमने। हमारे देश से जुड़ी हुई सीमा के देश हैं जैसे कि Pakistan, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Myanmar and China. China के अलावा किसी और देश की क्षमता ही नहीं है कि वह हमारे देश की कंपनियां खरीद सके। इसका मतलब हुआ कि यह डिसीजन China को मद्देनज़र रख के किया गया है। तो अब हम China के Manufacturing Hub शिफ्टिंग के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले यह पता लगाते हैं कि क्यों पूरी दुनिया ने China में Manufacturing Hub बनाया है। इसका कारण है कि China में कम दाम में लेबर एंड रॉ मटेरियल मिलता है। यही बेसिक दो कारण है कि जिस वजह से पूरी दुनिया ने China को Manufacturing Hub बनाया है। अब आगे किरण जी बताएंगे।
साहिल, तुमने करेक्ट दो बेसिक रीज़न बताए। जैसे हम सबको पता ही है कि Corona Virus की वजह से पूरी दुनिया China से नाराज़ है, इसी वजह से दुन-, दूसरे देशों की कंपनियां अपना Manufacturing Hub शिफ्ट करना चाहती है और यह कंपनियां भारत में आने की संभावना ज़्यादा है, क्योंकि साउथ एशिया में भारत एक ही ऐसा देश है जहां कॉरपोरेट टैक्स बहुत ही कम है। भारत में पिछले साल ही सितंबर में कॉरपोरेट टैक्स 25.17% से 17% कर दिया है। वे कंपनियाँ भारत में आने से आने की चांसेस ज़्यादा है क्योंकि भारत पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मार्केट है। भारत में ज़्यादा सस्ता और एंड स्किल्ड लेबर है। उन कंपनियों को बहुत ही आसान हो जाएगा कि यहीं पे मैन्युफैक्चरिंग करे एंड यहीं पे बेच दे। इससे कम का एक्सपोर्ट पैसा भी बच जाएगा या फिर कम से कम एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। जो कि भारत की पॉपुलेशन 130 करोड़ से भी ज़्यादा है, तो आगे जाके इन कंपनियों को वर्स्ट कंडीशन में भी अगर उनका प्रोडक्ट भारत में 10 या 15 प्रतिशत लोगों ने भी खरीदा तो दूसरे देशों की कुल पॉपुलेशन से भी ज़्यादा ज़्यादा बिकेगा। तो आगे साहिल जी बताएंगे कि वे कंपनियां किन सेक्टर में काम करेगी।
थैंक यू किरण। अभी करीब 300 कंपनियों ने डिसाइड कर लिया है कि वे भारत में आके mobile phone, textile, medical devices, synthetic fibre, electric equipment in sector में काम करना चाहती हैं। अगर यह कंपनियां भारत में आके शिफ्ट हो जाएंगी तो बेशक China की इकोनॉमी गिर जाएगी। इस कारण हो सकता है कि China डेवलप्ड कंट्री में से फिर एक बार डेवलपिंग कंट्रीज़ में आ जाए। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही।
तो दोस्तों, आज का ये हमारा video कैसा रहा ये हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और एक बात, अगर ये कंपनियां भारत में आ गई तो इसका भारत को क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं ये भी ज़रूर बताना।
अगर आप लोगों को ये video अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। उसके साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। घर में ही रहिए, stay home stay safe.
सुरक्षित रहिए, stay home stay safe. जय हिंद।
जय हिंद।